Hello students, welcome to PVRstudy. तो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक नया अध्याय के बारे में। kaksha9 के एनसीईआरटी गणित आप देख रहे हैं, आपका चैप्टर 7 खत्म हो गया, जिसमें एक्सरसाइज 7.1, 7.2 ये सब मिला करके 7.45 तक सब खत्म हो गया। आज एक नया अध्याय है जिसका नाम है चतुर्भुज, यानी कि क्वाड्रेटरल। अब ये कौन से जानवर का नाम है, ध्यान से देखना, वीडियो को एंड तक देखना, बीच में बिल्कुल स्किप नहीं करना, ना ही छोड़ के जाना अगर पढ़ना लिखना चाहते हो तो। कोई भी तैयारी कर रहे हो, ये इंट्रोडक्शन पार्ट सबके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप कंपटीशन के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तब भी महत्वपूर्ण है ये। चतुर्भुज होता क्या है? चतुर्भुज है, ये भी चतुर्भुज है, ये भी है, ये भी है। इनके प्रकार अलग अलग हैं, लेकिन ये सभी क्या हैं, चतुर्भुज हैं। इनकी एक बेसिक रिक्वायरमेंट होती है चतुर्भुज के लिए कि उनमें चार भुजा होनी चाहिए, प्लस वो आकृति बंद होनी चाहिए, ओपन नहीं होना चाहिए, ठीक है। जैसे देखो, एक भुजा हो गई, ये दो हो गई, ये तीन हो गई, ये चार हो गई। बंद का मतलब चारों तरफ से घिरा हो। जैसे एक खुली आकृति के बारे में अगर हम बात करें, ऐसे लो, ऐसे, ये क्या है, बीच में यहाँ खुला है ना, ये चतुर्भुज नहीं होगा, ठीक है। कंप्लीट वो बंद होना चाहिए। जैसे यहाँ पे मान लो मैंने इसको मिटा दिया तो क्या ये चतुर्भुज नहीं है, क्योंकि ये बंद नहीं है, ठीक है, समझ गए ना। तो चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति क्या कहलाती है, चतुर्भुज कहलाती है। यानी कि, अ, फोर साइड से मिलकर के क्लोज्ड फिगर क्या कहलाता है, क्वाड्रिलेटरल कहलाता है। इनके प्रकार पे चलते हैं, ध्यान से देखना, अभी भी बोल रहा हूँ वीडियो को एंड नहीं करना। चलिए अब हम देखेंगे समांतर चतुर्भुज, समचतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज, आयत वर्ग के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। अभी भी बोल रहा हूँ, वीडियो को पूरा देखना। अब है, अ, चतुर्भुज के प्रकार। देखिए कितने प्रकार के होते हैं। अ, मुख्य रूप से जो चतुर्भुज हैं वो पांच प्रकार के ही होते हैं और वो आप सभी पहले से भी पढ़ चुके हो, परिचित हो। तो एक एक के बारे में हम गहन अध्ययन करेंगे, ध्यान से देखना, पूरा क्लास एंड तक देखना, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड से हैं चाहे यूपी बोर्ड से हैं, कोई भी बोर्ड है, बिहार बोर्ड, हरियाणा, केरल, दिल्ली, मुंबई, कहीं से भी है, एंड तक देखना। चतुर्भुज के प्रकार, क्लासिफिकेशन ऑफ क्वाड्रेटरल, ये मुख्यतः फाइव टाइप होते हैं। सबसे पहला होता है ट्रेपेजियम, जिसे समलंब चतुर्भुज कहते हैं, और अगला होता है पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम क्या होता है, इसे हिंदी में समांतर चतुर्भुज बोलते हैं। और एक है फिर समचतुर्भुज, जिसे रम्बस कहते हैं, और उसके बाद आता है रेक्टेंगल यानी आयत, और फिर स्क्वायर यानी कि वर्ग आता है। हम एक एक से आपका परिचय करवाएंगे कि समलंब कैसे होता है, कैसे पहचानते हैं, इसकी चित्र कैसे होता है, फिगर कैसे होता है, इनको कैसे जानते हो आप। इसके लिए क्या करोगे, इस क्लास को एंड तक देखना, बिल्कुल बीच में स्किप नहीं करना। तो चलिए एक एक हम आपको फिर दिखाते हैं, ठीक है, स्टार्ट करें। चलो अब सब मिटा दो, सिर्फ और सिर्फ समलंब लिखा होना चाहिए।
देखिए इसको ध्यान से समझिए। अगला है समलंब चतुर्भुज, जिसे ट्रेपेजियम बोलते हैं इंग्लिश में। होता क्या है ये? सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होता है। बस इतने से ही सब कुछ नहीं होता, इसके और भी ढेर सारे प्रगुण हैं, वो मैं बताऊंगा, ध्यान से देखना। कह रहा कि सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होता है, इसकी ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है, मतलब इतना होना चाहिए। इसके अलावा अगर उसमें और भी कुछ चीज़ें हैं तो ख़राब नहीं जाएंगी। जैसे आपको खाने में क्या चाहिए, एक इंसान को नॉर्मली ज़िंदा रहने के लिए भोजन चाहिए, मतलब दाल चावल रोटी, अगर सिंपल सा खाना मिले तब भी आदमी आदमी क्या रहेगा, ज़िंदा रहेगा, मतलब मरेगा नहीं वो। लेकिन अगर उसे पूड़ी पकवान पनीर मक्खन मलाई मिलेगा तब भी उसको गड़बड़ नहीं करेगा, वो और अच्छा होगा ना। तो बस यही जान लो, इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होना चाहिए, यानी जो ये चार भुजा होती हैं इनमें से कोई भी दो भुजा समांतर होनी चाहिए, लेकिन वो आमने सामने ही होनी चाहिए। यानी अगर ये भुजा है एक पहली तो दूसरी ये क्या होगी, ये समांतर होंगी एक दूसरे के। समांतर मीन्स होता है पैरेलल, इनको आगे चाहे जितना बढ़ाओ कभी एक दूसरे को काटेंगी नहीं, ये ऐसे चली जाएंगी, ये लंदन तक चली जाएंगी, लेकिन ये कभी एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ेंगी, मतलब एक दूसरे को प्रतिच्छेदित नहीं करेंगी ऐसे, समझ रहे हो ना। लेकिन जो दूसरा साइड है वो समांतर हो या ना हो, अब ऐसे नहीं कह सकते हो कि हाँ दूसरा साइड समांतर नहीं होना चाहिए, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अगर नहीं होगा तो फिर वो और भी कुछ बन सकता है, समझ रहे हो ना। बात हम किसकी कर रहे हैं यहाँ पर, समलंब चतुर्भुज की ना। अगर ये साइड दूसरी वाली जो बचती है, जैसे मान लो इसका नामकरण मैं कर देता हूँ बच्चा ए बी सी डी, ध्यान से देखो, भागना नहीं class छोड़ के, मैं बार बार बोल रहा हूँ। ए बी सी डी, इनकी जो भुजा है ए सी और ये बी डी, ये क्या है, ये समांतर नहीं है। क्यों? क्योंकि ये देखो जैसे है, अगर इनको आगे आप बढ़ाओगे, ऐसे आगे बढ़ाओगे, अगर इनको दोनों को आगे बढ़ाओगे तो जाके एक दूसरे को काट देंगे, ये इंटरसेक्ट करेंगी ना, प्रतिच्छेदित कर दी ना, मतलब यहाँ पे जाके एक में मिल गई। लेकिन अगर इन लाइनों को आप देखो ए बी और सी डी को, तो आगे कभी नहीं काटेंगी, समझ गए ना। ये क्या है, ये ओरिजिनल का क्या है, समलंब चतुर्भुज है। समलंब, देखो सम और लंब दोनों चीज बात निकल के आ रही ना, ये तो आप समझ लिए। लेकिन कुछ लोग कहेंगे क्या ये ऐसे ही समलंब होता है, ऐसे भी हो सकता है। इनको आगे बढ़ाओगे तो ये एक दूसरे को जाके एक पे मिल जाएंगी, और इनको आप इधर आगे बढ़ा लो, इनको इधर बढ़ा लो, ये कभी भी एक दूसरे को काटेंगी नहीं, चाहे जहाँ तक ले जाओ। <clears throat> तो आप यही समझ गए कि भैया एक भुजा समांतर होनी चाहिए, दूसरे की काटनी चाहिए। नहीं, एक समांतर होनी चाहिए ये जरूरी है, लेकिन दूसरी भुजा एक दूसरे को काटे ये जरूरी नहीं है। ठीक है, देखो समझो अब आप समझो कैसे, जैसे आपने देखा वर्ग, वर्ग देखा ना आपने, आपने देखा है क्या, आ, वर्ग को क्या बोलते हैं, स्क्वायर इंग्लिश में। आपने आयत देखा है जिसको इंग्लिश में रेक्टेंगल बोलते हैं, तो ये भी एक प्रकार का समलंब चतुर्भुज है। अब कहोगे फिर जो बनाए थे वो क्या था, वो भी समलंब था, वो ओरिजिनल का समलंब था, मतलब वो सिर्फ और सिर्फ समलंब था, बाकी और कुछ नहीं था। लेकिन अब देखो बच्चा, जैसे मैंने एक वर्ग बना दिया, हाँ, ये भी क्या है, एक समलंब चतुर्भुज है। समलंब क्यों है? क्योंकि देखो इसकी जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि इसमें से कह रहा है कि भुजाओं का एक युग्म समांतर होना चाहिए, हम दूसरी भुजा देखेंगे ही नहीं। हमने ले लिया, मान लो कि हमारा ये, अगर ऐसे मैंने नाम लिखा है तो हमने ले लिया कि ए डी समांतर है बी सी के, समांतर का मतलब पैरेलल है, इनको आगे ऐसे बढ़ाओगे तो ये कभी एक दूसरे को नहीं काटेंगी, ठीक है, इधर बढ़ा लो तब भी नहीं काटेंगी, बस हो गया। समलंब का इतनी ज़रूरत थी, हो गई। जैसे हमको एक गिलास पानी की ज़रूरत है तो हम क्या करेंगे, जहाँ पानी रखा रहेगा एक ही गिलास निकालेंगे ना, ऐसा तो नहीं कि पूरा बल्टा मुंह में लगा के पी जाएंगे, सब तो नहीं पी पाएंगे ना, तो बस ऐसे समझ लो। बाकी इसकी और प्रॉपर्टी है क्या भैया, ये खुद ही एक क्या है, वर्ग है, स्क्वायर है, स्क्वायर की अपनी प्रॉपर्टी होती है ना, इसमें और सारी भुजाएं समांतर हैं, बराबर भी हैं, ठीक है। तो इससे आपको क्या समझ में आया, एक चीज़ समझो, इसी तरह से जो आयत होता है वो भी क्या है, एक समलंब चतुर्भुज है। देखो समलंब क्यों है, क्योंकि इसमें भी सम्मुख भुजाओं का युग्म समांतर है, सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होना जरूरी है। तो ये मान लो कोई भी है, हम मान लिए ये समांतर है, हाँ समांतर तो ये भी है, लेकिन हमने एक माना बस। तो इससे निष्कर्ष निकलता है, वो चीज़ आप लिखो, मैं यहाँ पे लिखवा देता हूँ। निष्कर्ष इसके बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कहीं कहीं आपसे पूछ लिया जाता है कि क्या एक वर्ग एक समांतर चतुर्भुज हो सकता है। अब देखिए इनकी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है वो ये है कि सभी प्रकार के स्क्वायर यानी कि वर्ग ये भी सम समलंब चतुर्भुज होते हैं, सभी प्रकार के आयत भी समलंब चतुर्भुज होते हैं और सभी प्रकार के समांतर चतुर्भुज भी समलंब चतुर्भुज होते हैं। आप कहोगे ये समांतर चतुर्भुज क्या है? भैया समांतर चतुर्भुज वो होता है जिसकी सम्मुख भुजाएं आपस में समांतर होती हैं, ठीक है। सम्मुख भुजाएं आपस में क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं। जैसे देखो अगर मैं इसको एक ऐसा एग्जाम्पल यहाँ पे आपके लिए बना के दिखा दूँ समांतर चतुर्भुज का, तो इसमें क्या होता है ना यार, इसमें सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं, ये पैरेलल होती हैं एक दूसरे के। जैसे देखो ये, ठीक है, अगर इनके नाम हम लिख दें ए बी सी डी, तो इसमें जो बी डी है ना, इसको ऐसे नीचे बढ़ाओ या ऊपर बढ़ाओ, और ए सी ऊपर बढ़ाओ या नीचे बढ़ाओ, कभी भी एक दूसरे को काटेंगी नहीं। यानी इनकी जो भुजाएं हैं ये सी डी ए बी के समांतर है और ये बी डी ए सी के समांतर है। ये होनी चाहिए, इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है किसके लिए, समांतर के लिए। जबकि समलंब के लिए सिर्फ एक ही भुजा समांतर हो तो समलंब हो जाता है। बात समझ में आई ना? तो आप कह सकते हो कि जो भी समांतर चतुर्भुज होता है किसी भी प्रकार का है वो समलंब होगा। उसी तरह से आप वर्ग, आयत और ये सम चतुर्भुज, अभी इसके बारे में तो नहीं पढ़े हो। सम चतुर्भुज भी क्या होता है, एक प्रकार का समलंब चतुर्भुज होता है, क्योंकि उसकी प्रॉपर्टी उसके अंदर पाई जाती है। जैसे देखो आ, कुछ फिगर यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, आ, कौन सा है सम चतुर्भुज का। तो देखो इधर साइड में आ, सम चतुर्भुज ऐसे जान लो कि जैसे आप सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वर्ग, ठीक है। सम चतुर्भुज इसको इंग्लिश में रम्बस बोलते हैं ना। देखो क्या होता है ये, इसकी चारों साइड इक्वल होना जरूरी है, ये इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि इसकी आल साइड आपस में इक्वल होनी चाहिए, ठीक है भैया। अगर आल साइड इक्वल होंगी तो ऐसे ही कुछ होंगी ना। और अगर इस तरह का कोई चतुर्भुज बनाएंगे आप तो वो उनकी भुजाएं आपस में समांतर भी होंगी, ऐसा तो नहीं कि नहीं होंगी ना, समांतर तो होंगी, कम से कम एक भुजा तो सम्मुख भुजा समांतर होगी कि नहीं होगी, होगी ना। करके देखो ये ऐसे बन सकता है, ये अगर बराबर की बात बोलें चार ही भुजा है तो ऐसे भी बन सकता है, कैसे, ऐसे भी बन सकता है। अब बताओ, लेकिन यहाँ से आप लोगों को अगर कोई डाउट है तो बताओ, मैं आपको थोड़ा क्लियर कर देता हूँ।
अच्छा, वर्ग।
देखिए सब कुछ इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आ, सब ठीक है। जैसे कि लास्ट वाला मैं आपको बता रहा हूँ सम चतुर्भुज, सम चतुर्भुज भी समलंब होता है। हर प्रकार जो भी किसी भी प्रकार का सम चतुर्भुज अगर है तो वो समलंब होगा। देखो कैसे, एक तो आप सम चतुर्भुज ऐसे बना सकते हो जो कि वर्ग होता है, इसे आप सभी जानते हो। सम चतुर्भुज का मतलब होता है कि चारों साइड इक्वल होनी चाहिए बस। अब ओनली इक्वल की रिक्वायरमेंट है उसमें, बाकी और कोई कंडीशन नहीं है सम चतुर्भुज के लिए। तो सम चतुर्भुज ऐसे भी बन सकता भैया, बन सकता ना, इसमें साइड तो इक्वल होंगी चारों। इसकी क्या रिक्वायरमेंट है समलंब की? ये कहता है कि सम्मुख भुजाएं समांतर हो बस, कोई भी एक युग्म समांतर हो, मतलब अगर ये समांतर है और सॉरी ये और ये समांतर हो, या फिर ये और ये समांतर हो, ठीक है। तो अगर काइट की तरह, सॉरी काइट नहीं, काइट जो है वो समलंब नहीं हो सकती है, या हो सकती है, आप लोग कमेंट करके बताना। देखो हाँ, काइट वैसे समलंब तो हो सकती है लेकिन सम चतुर्भुज नहीं हो सकती है, क्योंकि काइट में नीचे वाला पार्ट बड़ा होता है, ऊपर वाला छोटा होता है ना। देखो ये भी समांतर है आपस में, इनको चाहो तो ऐसे निकालोगे आगे बढ़ाओगे तो कभी एक दूसरे को काटेंगे नहीं, ये पैरेलल है आपस में, है ना, पैरेलल है ना बच्चा, ऐसे निकाल दो कभी नहीं काटेंगे एक दूसरे को। तो ये क्या है, ये समलंब चतुर्भुज था जो कि आपने सीख लिया, इनकी सारी प्रॉपर्टी आपने पढ़ लिया है ना। चलिए अगला देखते हैं, पूरा एंड तक class देखना, नए छात्र चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में भी शेयर करना नहीं भूलना।
अगला ध्यान से देखो, अगला कह रहा है समांतर चतुर्भुज। अब भैया ये समांतर चतुर्भुज आखिर कौन सी बला है, ध्यान से समझिए, class एंड तक देखना। कह रहा है कि ऐसा चतुर्भुज जिसके सम्मुख कोणों का युग्म समांतर होना चाहिए, मतलब समांतर चतुर्भुज के लिए सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म समांतर होना चाहिए, इसमें सिर्फ एक से काम नहीं चलेगा जैसे समलंब में होता था। ठीक है, चलो समझते हैं पैरेललोग्राम क्या होता है। पैरेललोग्राम का मतलब ये होता है कि जैसे ये भी एक प्रकार का समांतर चतुर्भुज है, ये भी समांतर चतुर्भुज है, ये भी है। अंतर समझो और मतलब समझो। ये समांतर है भुजा इसके, देखो आ, अगर मान लो मैंने इनका नाम लिख दिया ए बी और ये सी डी, तो बच्चा आप यहाँ पे ये देखो कि ए बी, ए बी का जो सम्मुख भुजा है ये सी डी है, है ना। यानी ए बी अगर हम आगे बढ़ाएँ तो ऐसे जाएगी, और अगर सी डी आगे बढ़ाएँ ये भी ऐसे जाएगी, कभी एक दूसरे को काटेगी नहीं। लेकिन अगर ए सी और इसकी सम्मुख भुजा बी डी को देखें तो ये भी क्या है, समांतर है। इनको आगे बढ़ा के देख लो, ये कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट या फिर बाइसेक्ट नहीं करेंगी, कोई मतलब ही नहीं है। ये अलग लाइन जाएगी, वो अलग, जैसे रेल की पटरी कभी एक दूसरे पे नहीं चढ़ती, कैसे मुड़ जाए, ऐसे सीधा जाती है ना, है ना। बाकी जहाँ क्रॉसिंग वगैरह होती, डबल ट्रैक होते, वो अलग बात है कि यहाँ चौराहा होता है, क्रॉसिंग वो अलग है, समझ गए। तो उसी तरह से ये भी है, ये है तो वैसे वर्ग आप जानते हो स्क्वायर है, इसमें भी अगर ऐसे आगे बढ़ाओगे तो ये कभी भी एक दूसरे को डिसा मतलब इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। इंटरसेक्ट मतलब प्रतिच्छेदित करना, जैसे आ, अरे ये होता ना यार, ये होता नहीं, ये इसमें होता ना, आगे बढ़ाते हैं तो एक दूसरे को जाके काट देता है, ये चढ़ गया एक दूसरे के ऊपर, समझ गए ना। तो ये होता है समांतर चतुर्भुज। अब इनकी तुम प्रॉपर्टी लिखोगे, वो प्रॉपर्टी क्या है कि प्रत्येक आयत एक समांतर चतुर्भुज होता है, प्रत्येक वर्ग एक समांतर चतुर्भुज होता है। इसके अलावा और भी बहुत से मुसीबतें हैं जो कि समांतर चतुर्भुज होती हैं। अभी वीडियो को पूरा देखना, बीच में कट रहा था, ये लो सॉरी इसके लिए। अब क्लियर है ना? चलो जल्दी करो भाई, लिख लो, बहुत जल्दी लिखो सभी बच्चे। और रेगुलर class होती शाम को सात बजे से, चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना अगर आप इसे यूट्यूब पे देख रहे हो तो। देखिए इनकी एक विशेष प्रॉपर्टी होती है बच्चा, वो क्या है आ, कि प्रत्येक प्रकार का जो आयत होता है, वर्ग होता है या फिर समचतुर्भुज होता है, ये सभी एक प्रकार के समांतर चतुर्भुज हैं। तो याद रखना, कहीं भूलना नहीं अगर कहीं काम लगता है तो, ठीक है, क्योंकि इनकी प्रॉपर्टी जो है वो समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी से मैच खाती है। तो हम कह सकते हैं कि वर्ग भी एक प्रकार का समांतर चतुर्भुज है, आयत भी एक प्रकार का समांतर चतुर्भुज है, और जो एक होता है समचतुर्भुज, समचतुर्भुज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं यार, रेम्बस बोलते हैं शायद ना, हाँ इसको क्या बोलते हैं, रेम्बस बोलते हैं। तो ये भी क्या होता है, एक प्रकार का समांतर चतुर्भुज ही होता है, क्योंकि इनकी भी सम्मुख भुजाएं आपस में समांतर ही होती हैं। चाहे जैसे भी बना लो आप समचतुर्भुज, उनकी भुजाएं क्या होंगी, आपस में समांतर ही होंगी, कोई ना कोई। आ, और इसमें मुझे कुछ कंफ्यूजन होता है कभी-कभी, लेकिन आपको मैंने बना के दिखाया था ना अभी कई प्रकार का फिगर।
इसमें देखो कोई प्रकार का डाउट नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन तो मैं गलत बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर सभी साइड इक्वल होंगी तो वो आपस में समांतर होंगी एक दूसरे के, मतलब अपोजिट साइड, ये पक्का है। हाँ, अगर समचतुर्भुज नहीं होता तो ये ऐसे भी बन सकता था, ये ऐसे बन जाता, मान लो ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, तब तो वो ना बनता। लेकिन ये समचतुर्भुज भी तो नहीं होगा ना फिर, ये बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया। समचतुर्भुज होगा तो या तो ऐसे बनेगा, सीधा सीधा वर्ग की तरह बनेगा, और नहीं तो ऐसे भी बन सकता है, ऐसे भी, ये मतलब बराबर होनी चाहिए साइडें, ठीक है, सभी साइड आपस में बराबर होनी चाहिए। तो इसको लिख लो, ये हो गया आपका समांतर चतुर्भुज ना। अब अगला पढ़ेंगे, चलो जल्दी करो भाई, जितने भी नए साथी हैं वो सभी पूरा class जरूर देखें, पुराने वाले भी देखें, हाँ ऐसा नहीं कि वो ना देखें। अगला है बच्चों, इसमें ध्यान देना समचतुर्भुज, इसकी डेफिनेशन आपके सामने है। ऐसा चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। भुजा का मतलब होता है साइड, यानी एक ऐसा क्वाड्रेटल जिसकी ऑल साइड इक्वल हो। जैसे एग्जाम्पल, ये साइड इसके इक्वल हो, ये मतलब सभी इक्वल हो, तो आप कह सकते हो वर्ग भी तो ऐसा होता है। हाँ बिल्कुल होता है। ये भी क्या है, एक प्रकार का समचतुर्भुज है। ये भी क्या है, एक प्रकार का समचतुर्भुज है। इसकी भी सभी साइड आपस में इक्वल हैं, मतलब अगर दो दो सेंटीमीटर हैं तो सभी दो ही होनी चाहिए। बस इसमें कोई नया है नहीं, ज़्यादा कुछ है भी नहीं। समचतुर्भुज का मतलब जिसकी सभी साइडें सम हो, सम मतलब बराबर हो बस, ठीक है। अब इसकी प्रॉपर्टी में अगर हम लिखने को कहें कि भैया समचतुर्भुज के और क्या गुण पर गुण है, तो वो तो पहले से वर्ग जैसे लग रहा था ना। आप लिखो इनकी और प्रॉपर्टी लिख लो, नीचे साइड दिख रहा है ना, जगह है, लिखिए इनके गुण लिखिए, समचतुर्भुज के गुण। तो बच्चा गुण में क्या लिखोगे आप, नंबर एक, सभी वर्ग, सभी वर्ग समचतुर्भुज होते हैं, क्योंकि वर्ग की भी यही डेफिनेशन है कि उसकी चारों साइड इक्वल होती हैं और समचतुर्भुज की वही है। तो सभी वर्ग क्या होते हैं, समचतुर्भुज होते हैं। इनकी दूसरी कंडीशन ये है बच्चा कि सभी प्रकार के समांतर चतुर्भुज, ठीक है, क्यों, आ, ये भी क्या होते हैं, सभी प्रकार के जो समांतर चतुर्भुज हैं वो एक प्रकार का समचतुर्भुज होते हैं। ऐसा है कि नहीं? चलो ठीक है, फिर इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। ये जान लो कि सभी प्रकार के जो समांतर चतुर्भुज हैं, क्या लिखोगे, सभी समांतर चतुर्भुज भी, सभी समांतर चतुर्भुज भी समचतुर्भुज होते हैं। ठीक है, लिख लो, सभी समांतर चतुर्भुज भी समचतुर्भुज होते हैं। क्यों जरूरी है क्या ये? नहीं, लेकिन आप ये लिख लो कि जो भी समचतुर्भुज होते हैं वो समांतर तो होंगे, ये तो कंफर्म है, ठीक है, जितने भी समचतुर्भुज हैं वो समांतर होंगे। लेकिन सभी प्रकार के अगर हम बात करें कि जो समांतर चतुर्भुज हैं वो भी समचतुर्भुज होंगे, तो ऐसा मुझे कुछ कंफ्यूजन लग रहा है अभी भी यार। एक मिनट रुक जाओ थोड़ा सा, मैं आपको आगे बताता हूँ। देखो हाँ तो देखो इसके निष्कर्ष ये निकलता है बच्चा कि सभी समांतर चतुर्भुज सम नहीं हो सकते हैं। नहीं, सभी समांतर चतुर्भुज सम चतुर्भुज नहीं हो सकते हैं। क्यों? जैसे देखो ये आयत की तरह है, ये भी मैंने तिरछा बना दिया, ये भी क्या है, ये एक समांतर चतुर्भुज है, लेकिन ये सम नहीं है। क्यों? क्योंकि सम में चारों साइड इक्वल होती हैं। इसमें देखो ये आमने सामने की साइड इक्वल है, लेकिन ये क्या है, ये आपस में इक्वल नहीं है, मतलब चारों इक्वल नहीं है, लेकिन फिर भी क्या है वो आयत एक प्रकार से समांतर चतुर्भुज है, लेकिन वो सम चतुर्भुज नहीं है। तो याद कर लो कि सभी प्रकार के जो समांतर चतुर्भुज हैं वो सम चतुर्भुज नहीं हो सकते हैं, लेकिन सभी प्रकार के जो सम चतुर्भुज हैं वो बच्चा समांतर चतुर्भुज हो सकते हैं। ठीक है, तो ये था आपका इसका एक मुख्य भाग। इसके बाद अगला आता है आयत, और फिर इसमें एक है वर्ग। ठीक है, दोनों देखना बिल्कुल बहुत ही प्यार से। देखो यहाँ पे ध्यान से समझो बच्चा, आयत क्या होता है, रेक्टेंगल क्या होता है। एक ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं आपस में क्या होती हैं भाई, सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, वो आयत कहलाता है। लेकिन इसमें एक कंडीशन और है, इसका प्रत्येक कोण 90 अंश का होता है। एवरी एंगल क्या होता है बच्चा, एवरी एंगल इसका 90 का भी होता है। ये लो, ठीक है, ये क्या हो गया, एक आयत है जिसका सम्मुख भुजाएं बराबर है, मतलब ये दोनों साइड क्या है, इक्वल है, और ये भी क्या है बच्चा, इक्वल है। ठीक है, समझ गए ना। इनकी प्रॉपर्टी ये होती है कि प्रत्येक कोण इनका 90 का होता है और इनकी सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, अपोजिट साइड इक्वल होती हैं and every angle should be 90, यानी, अ, राइट एंगल। ओके, चलो जल्दी से इसको नोट करो। उसके बाद अगला एक है इसमें वर्ग। वर्ग को इंग्लिश में स्क्वायर कहा जाता है। जो भी नए साथी जुड़े हैं अभी अभी चैनल पे, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ऐसी गलती ना करें, जल्दी कर लें तुरंत, जिससे कि वो फ्री में सारी class यूट्यूब से देख पाएँ। अगला और लास्ट है स्क्वायर। स्क्वायर में ज़्यादा कुछ मुझे बताना ही नहीं है। स्क्वायर क्या होता है लिख लो। एक ऐसा समांतर चतुर्भुज, एक ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसकी सभी साइड आपस में इक्वल होती हैं। एक ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसकी सभी साइड यानी कि सभी भुजा आपस में बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण 90 अंश का होता है, वो वर्ग कहलाता है। ठीक है, एक ऐसा समांतर चतुर्भुज, आ, आ ऐसे इंग्लिश में बोले, हिंदी में लिखो, ऐसा पैरेललोग्राम जो कि ऑल साइड इक्वल रखता है और एवरी एंगल 90 रखता है, वो क्या कहलाता है, वर्ग कहलाता है। तो साथियों इस तरह से आपका जो ट्रायंगल का कंसेप्ट था वो पूरा हो गया। इसके बाद हम जब एक्सरसाइज करेंगे ना तो बहुत सारे अभी और फैक्ट हैं। हाँ, हम आपको विकर्ण से रिलेटेड अलग से वीडियो दे देंगे, डायगोनल। ठीक है, आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको विकर्ण से रिलेटेड वीडियो चाहिए, यस या नो। अगर यस तो आप लोग लिखना यस, हाँ हम डायगोनल का वीडियो चाहते हैं, डायगोनल लिख देना चाहे जैसे भी, ठीक है, हिंदी इंग्लिश या फिर विकर्ण लिख देना, तो आपको बता दिया जाएगा वर्ग के विकर्ण की जो क्या गुण होते हैं, प्रॉपर्टी होता है, स्क्वायर के विकर्ण की क्या प्रॉपर्टी होता है, अरे विकर्ण का मतलब ये होता बच्चा, जैसे ये बना है ना, ये इन जब साइड को ऐसे मिला दें तो इनको विकर्ण या डायगोनल बोलते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर मान लो मैंने सी डी लिख दिया, यहाँ पर ए सी ए बी लिख दिया, तो बच्चा ए बी और ये सी डी क्या है, ये डायगोनल है, विकर्ण है, ठीक है। इनको अलग से हम आपको दिखा देंगे। कह रहा है कि चतुर्भुज के कोण थ्री फाइव नाइन और थर्टीन के रेशियो में दिए गए हैं। मतलब एक चतुर्भुज है, एक क्वाड्रेटरल है, जिनके कोणों के अनुपात दिए गए हैं। अनुपात कह रहा कि इस चतुर्भुज के सभी कोणों का मान ज्ञात कीजिए। मतलब ये अनुपात में दिए गए, सीधा सीधा तो दिए नहीं गए। आप सीधा सीधा बताओ कितने डिग्री का कोण होंगे ये सभी, तीस, पैंतालीस, पचास, अस्सी कितने अंश के होंगे। चलिए कर लेते हैं, जो जो दिया है लिख लेंगे। दिया है कोणों के अनुपात तीन पाँच नौ, जो भी दिया है सब मैंने लिख लिया। अब हम इसमें कुछ मानेंगे भैया, हम क्या करेंगे, जो अनुपात है उनके साथ में कोई अचर पद मानेंगे तभी ये निकलेगा। हम लिखेंगे माना कोणों के अनुपात, कोणों के अनुपात क्या है, इनको हम सब में यक्स या वाई लगा के लिख लेंगे। तो हम सभी में यक्स लगा के लिख लेंगे, यक्स लगा के तीन यक्स, ये पाँच यक्स, ये नौ यक्स और ये तेरह यक्स। बहुत से बच्चे जुड़े हैं, काफ़ी देर से परेशान हैं, मैं देख रहा हूँ बच्चा देखो पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू, नाम लेने से कुछ नहीं होता। रविशंकर जी जुड़े हैं, संध्या सिंह और अनंत पांडे, मोहित, विनीता, अंकिता सिंह, पूजा केसरवानी और अभी अभी देखो पंकज मदेशिया भी जुड़ चुके हैं, आनंद और कौन है भाई, विवेक। बच्चा देखो ध्यान दो पढ़ाई पे, नाम सबका नहीं ले सकते, माफ़ी चाहते हैं, आप पढ़ाई करो। चलो ये हो गए ना, कोणों के अनुपात दिए हैं। अब क्या करोगे, मतलब समझो ये कोणों के अनुपात तो तुमको ऐसे दिए गए हैं। चूंकि हम सभी क्या जानते हैं, आ, ये जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल 360 होता है। पढ़े हो, पढ़े हो ना। चलो तो अब यहाँ पे आप कर सकते हो प्रश्नानुसार करके, या फिर वैसे भी, हाँ प्रश्नानुसार चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल कितना होता है, 360 ना। वैसे प्रश्न में ऐसा कुछ कहा नहीं गया, इसलिए आप प्रश्नानुसार ना करो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। ऐसे लिखो, ऐसे लिखो, चूंकि चतुर्भुज के, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग इक्वल 360, ये होता है, आप सभी जानते हो। हम क्या करेंगे भैया, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 होता है, हमें ये सभी के अनुपात दिए गए हैं, हम क्या करेंगे, इन सभी को जोड़ लेंगे बच्चा, हाँ बस हो गया। चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल जोड़ लो सभी को, अलग अलग कोण है ना, तीन यक्स, पाँच यक्स, नौ यक्स और ये तेरह यक्स इक्वल तीन सौ साठ। इनको जोड़ोगे तीस यक्स आएगा, अरे पाँच तीन आठ नौ सत्रह, सत्रह में तेरह जोड़ो तीस बराबर तीन सौ साठ। यहाँ से भैया एक्स का मान निकाल लो बाबू, नीचे दिख रहा है आपको क्लियर ना, कोई दिक्कत नहीं। आ, नीचे अगर नहीं दिख रहा तो चलो मैं साइड में कर लेता हूँ। आ, ये लो मैं यक्स का वैल्यू इधर कर दूंगा भाई, यहाँ कर लो, चलो हाँ चलो वहाँ से यक्स से इक्वल करोगे तो तीन सौ साठ बटा तीन आएगा। काट दो बाबू, तीस है ना वो नीचे, हाँ चलो बारह आएगा। ये क्या हो गया, बारह हो गया। बस इसको लिख लिया, इतना जल्दी करिए, आपके पास दस सेकंड का टाइम है, उसके बाद हम इसको मिटा करके फिर एक एक का निकालेंगे अलग अलग, ठीक है। जल्दी करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत जल्दी, बहुत फास्ट, वेरी फास्ट करो बच्चा। चलो ओके, वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे। चलो भाई अंकिता समझ में आ रहा ना, किरण मौर्य सभी को आ रहा है ना? चलो इतना हो गया, एक्स के मान आ गए। अब हम लिखेंगे, ये पूरा मिटा देंगे। अब लिखो अतः पहला कोण, देखो इसमें चार कोण दिए गए ना, अनुपात कितने कितने हैं, ये देखो तीन एक्स, पाँच एक्स, नौ एक्स और तेरह एक्स के अनुपात थे ना। आ, हमने यहाँ क्या माना था, यहाँ माना था, माना कोणों के अनुपात, ऐसे चाहे इसको लिखो माना कोणों के अनुपात, या वैसे भी लिख लेते तुम नीचे, ऐसे कुछ भी ना लिखे तब भी ठीक था। तो अब हम लिखेंगे अतः पहला कोण, पहला कोण तीन एक्स बराबर तीन गुणा बारह, एक्स का मान बारह रखोगे छत्तीस अंश, ठीक है। फिर यहाँ आप लिखोगे दूसरा कोण, क्या लिखोगे, सेकेंड एंगल, सेकेंड क्या था, फाइव एक्स था बच्चा, फाइव एक्स, तो five into twelve equal sixty degree. ऐसे आप लिखोगे तीसरा कोण नौ एक्स है ना, तो नौ गुणा बारह, बारह नौ एक सौ आठ, ठीक है। चौथा कोण तेरह एक्स, तेरह गुणा बारह, ये बारह मान आ गया ना एक्स का, गुणा कर लो, तेरह दूना छब्बीस का छः हासिल आया दो, तेरह कम तेरह दो पंद्रह, ये हो गए चारों कोण। बस इतना ही तो करना था, है ना, कितना सिंपल। लिख लो, अगर किसी को नहीं समझ में आया निसंकोच आप बता देना, ठीक है। प्रियंका जी समझ में आ रहा है आपको, सभी को आ रहा है ना, सभी को आ रहा है ना, चंदन कुमार आपको भी आ रहा है ना। चलो कोई दिक्कत होगी तो कमेंट करके बताना, निसंकोच, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना बच्चा, ठीक है। ये class, ये वीडियो आपको हर दिन शाम को सात बजे मिल जाता है pvrstudy चैनल नंबर तीन पे, और इसे आप pvrstudy इलाहाबाद चैनल पे सप्ताह में दो दिन देखते होंगे, है ना, सुबह पाँच बजे आ जाता है। क्वेश्चन नंबर दूसरा, बहुत ही ध्यान से देखो, आपको थोड़ा सा आश्चर्य हुआ होगा कैसे ये आ गया। देखो बच्चा दूसरा आप लोग होमवर्क करोगे, ठीक है, थर्ड पार्ट हम बताएंगे। दूसरा बहुत ही आसान है, सिंपल नंबर है एकदम। क्वेश्चन दूसरा नंबर कह रहा है कि यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हों, यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हों, डायगोनल जो है वो इक्वल हों, तो इनको प्रूव करना है कि एक रेक्टेंगल होगा, आयत होगा। इसको आप लोग कर लेना, नहीं आएगा तो कमेंट करना, मैं बताऊंगा। तीसरा चलो कह रहा कि दर्शाइए, दर्शाइए मतलब होता है दिखाइए या सिद्ध कीजिए या प्रूव कीजिए, ठीक है, कि यदि एक समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करें, समद्विभाजित मतलब बिसेक्ट करें, ठीक है, विकर्ण मतलब होता है डायगोनल, ठीक है, चतुर्भुज मतलब जानते हो क्वाड्रेटरल, ठीक है, तो इसको प्रूव करो कि एक सम चतुर्भुज होगा। क्या होगा? सम चतुर्भुज होगा। बच्चा सम चतुर्भुज की इंग्लिश तो मैंने कल बताया था क्या होता है, बड़ा अजीब सा होता है ना, रेम्बस होता है क्या? कल पढ़ाया था ना सम चतुर्भुज के बारे में। हाँ रेम्बस होता है। हमें क्या करना है, इसको प्रूव करना है कि रेम्बस होता है। सिंपल है, रेम्बस का मतलब होता है चारों साइड इक्वल हो। हमें ए बी बराबर ए डी बराबर सी डी या बराबर बी सी सबको बराबर दिखाना है। चलिए लिख लेते हैं, इसको मैंने खुद से बनाया है, ये फिगर दिया नहीं गया है आपको। हाँ तो क्या लिखोगे आप, लिखो, हिंदी मीडियम वाले लिखे, माना एक चतुर्भुज ए बी सी डी है, यहाँ साइड से लिखो, माना एक चतुर्भुज ए बी सी डी है, ठीक है, जल्दी लिखो फटाफट, एक चतुर्भुज ए बी सी डी है, ठीक है, मैंने मान लिया कि चतुर्भुज ए बी, ओ सॉरी इधर से ए बी सी डी है, ठीक है। उसके बाद बच्चा देखो इसमें क्या है, ये भी कह रहा है कि विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करें, तो इनके जो विकर्ण है ये बी डी, हाँ ये क्या विकर्ण है, डायगोनल है, और ए सी। तो नीचे आप क्या लिखोगे, यहाँ लिखो ए सी व बी डी है तथा ए सी व बी डी एक दूसरे को कहाँ पे काट रहे हैं, कहाँ पर विसेक्ट कर रहे हैं, समद्विभाजित कर रहे हैं, बिंदु ओ पर, ओ पर ना लिखो, एक दूसरे को बिंदु ओ पर, कहाँ पर लिखो, लिखो बिंदु ओ पर समद्विभाजित करते हैं। क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं, ठीक है, हाँ क्लियर। चलो आगे बढ़ें, जल्दी करो, इतना हो गया। देखो बच्चा इसमें एक बात और भी है, अगर ये हाँ बी डी और ए सी अगर एक दूसरे को बिसेक्ट कर रहे हैं तो ये लंबाई भी बराबर होगी, ओ ए, ओ सी, ओ बी और ओ डी बराबर होगी। भाई सिंपल सी बात है, है ना, बराबर होगी चूंकि बिसेक्ट कर रहे हैं। तो लिखो ओ ए बराबर ओ ए बराबर ओ सी, और ये भी बराबर होंगी किनके, ऐसा तो नहीं कह सकते हम कि अगर ओ ए ओ सी के बराबर है तो ये बी डी ओ बी के बराबर भी है, लेकिन हाँ ओ ए ओ सी के बराबर होगी और ये ओ बी ओ डी के बराबर होगी, बिसेक्ट कर रहे हैं तो इनको बराबर सबको नहीं सिद्ध कर सकते हो, नहीं, O B equal O D ये है, ठीक है, जिसे अकॉर्डिंग ये बोल रहा है। और हाँ, और आगे आप लिखो, चूंकि ये सभी को समकोण पे काटते हैं, यहाँ पर लिखा है समकोण पर काटते हैं, यानी हमारा जो ये एंगल बनेंगे बच्चा, ये एंगल सब में 90 बनेंगे, बोलो बनेंगे ना। तो तुम क्या लिख सकते हो यहाँ पर, A O B, A O B यानी ये कोण, और अगर बगल वाला ले लो इसमें B O C, B O C यानी ये कोण सभी क्या होंगे आपस में बराबर होंगे, सब चारों बराबर होंगे। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो angle A O B equal angle B O C, B O C equal C O D, लिखो लिखो फटाफट लिखो, angle C O D सी ओ डी, और फिर अगला क्या हो जाएगा, डी ओ ए या फिर ए डी ओ, हाँ ए ओ डी, कुछ भी लिख लो, एंगल ए ओ डी, ये सभी क्या है बराबर नब्बे अंश, लिख लो बराबर कितना है नब्बे अंश है। देखो ये बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल सा है, इसमें थोड़ा कट रहा है, आ, नहीं कटेगा, देखो ना लो भाई। ये चीज़ें जो भी हमें यहाँ पर चित्र के अकॉर्डिंग थी मैंने लिख दिया। अब आगे आप देखो सिद्ध करना है, क्या करना भैया, सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है, हमें ये प्रूव करना बाबू कि ए बी जो है वो बी सी के बराबर है, हाँ, और ये बी सी जो है वो सी डी के बराबर है, सी डी जो है ए डी के बराबर है या डी ए के बराबर है, चाहे इसको ए बी बोलो या बी ए बोलो, इधर से या इधर से, मतलब यही समचतुर्भुज का मतलब चारों साइड इक्वल हो, जैसे वर्ग होता है उसी तरह से। हाँ, तो क्या करोगे, अब नीचे यहाँ लिखो सिद्ध करना है, क्या लिखोगे, सिद्ध करना है। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे टू प्रूव। क्या करना बच्चा, लिख लो A B equal B C, लिखो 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 A B equal B C, चारों बराबर होनी चाहिए, यहाँ पे दो नहीं, C D equal D A, D A लिखो या ए डी लिखो, मतलब एक हुआ, ठीक है, ये हो गए। अब हम क्या करेंगे, देखो इसको सिद्ध करने के लिए हम तभी कर सकते हैं जब हम इनमें देखो चार त्रिभुज बन रहे हैं, एक त्रिभुज ये बन रहा है, एक ये, एक ये, एक ये। हम चारों त्रिभुज को सर्वांगसम अगर सिद्ध कर देंगे एक दूसरे के आधार पे, जैसे पहले ये दोनों ले लो, या फिर ये और ये ले लो, फिर ये ये ले लो, फिर ये ये ले लो, सर्वांगसम सिद्ध कर दोगे तो भुजाएं बराबर हो जाएंगी। हम लेंगे अब लिखो त्रिभुज A O B, A O B तथा ए ओ डी में, ए ओ डी में, मतलब इसमें और इसमें, नीचे लिखो, दिख रहा है ना, लिखो त्रिभुज, जल्दी जल्दी लिखो, फटाफट लिखो बच्चा, बिल्कुल देर ना करो, लिखो त्रिभुज ए ओ बी व त्रिभुज ए ओ डी में, देखो ए ओ बी और ए ओ डी में, यानी इधर वाला में पूरे में, ठीक है। अगर हम इसमें लेंगे तो भैया ये त्रिभुज लें या ये लें, दोनों में ओ ए तो कॉमन है, हाँ भाई सिंपल सा है, कॉमन है, तो लिख दो ओ ए इक्वल ओ ए, क्यों बराबर है, रीजन लिखो कॉमन है, क्या है भाई, कॉमन है। मिस्टर कमेंट में देख रहा हूँ सबके, सुधांशु जी आपका कमेंट आ रहा है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना बच्चा, सबका कमेंट आ रहा है, मोहित अग्रहरी आपका भी आ रहा है, और कौन है भाई, पूनम, बिल्कुल कमेंट दिख रहा है सबका। चलो ये बराबर है चूंकि दोनों में कॉमन है, अगर ये त्रिभुज लोगे तब भी ओ ए आता है, इसको लोगे तब भी आता है। इसके अलावा इसमें और भी कुछ बराबर है, वो क्या है, ओ बी ओ डी के बराबर है, कौन, ओ बी ये बीच वाला और ओ डी, ये दिया है, क्यों दिया है, देखो इसमें क्या कह रहा था, विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करें तो वह एक समचतुर्भुज होगा, ये तो दिया है, कह रहा था विकर्ण अगर समकोण पर समद्विभाजित कर रहे हैं एक दूसरे को तो सिंपल सी बात है बराबर है। तो तुम क्या लिखोगे, लिखो यहाँ पर O B equal O D, ये दिया था, गिवन लिख दो, क्या ये, ये दिया है, ठीक है, दिया है कि नहीं दिया बता दो, दिया है ना, ओके। अब क्या करोगे, देखो इसमें कोण भी तो बराबर है, कौन, ए ओ बी, यानी ये कोण भी क्या है नब्बे है, ओ सॉरी ओ क्या है नब्बे है ना, ए ओ बी अगर इस त्रिभुज में लें तो ये ओ नब्बे है और ए ओ डी इसमें भी ओ नब्बे है, तो तुम क्या लिख सकते हो, लिखो लिखो ए ओ बी बराबर, लिखो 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 भाई लिखो, नीचे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है यार, नीचे मुझे लग रहा कट रहा है ना, चलो नीचे मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ भरपूर। लिखो कोण ए ओ बी बराबर कोण ए ओ डी, ठीक है, जल्दी लिखो ए ओ डी, ए ओ डी क्यों बराबर है, रीजन लिखो, दोनों नब्बे अंश हैं, दोनों क्या है, राइट ट्रायंगल है, इतना ठीक है, बस हो गया यार। अगर इसमें भुजा बराबर हो गई, ए ओ ए ओ ये बराबर हो गई, दो भुजा एक कोण बराबर हो गया, अब तुम लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, जल्दी लिखो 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 फटाफट लिखो। अतः ट्रायंगल ए ओ बी, क्या ए ओ बी कैंग्रुएंस टू, हमारे यहाँ आगे जगह नहीं इसलिए नीचे लिख दे रहा हूँ, ये कैंग्रुएंस टू ए ओ डी सर्वांगसम हो गए। क्यों हो गए, कैसे हो गए, तुम यहाँ पे देखो ये भुजा भुजा कोण, क्या लिखोगे, एस एस ए, रीजन लिख दो ब्रैकेट में बाई एस एस ए। और हमने आपको पढ़ाया C P C T rule से, अगर कोई दो त्रिभुज जो है वो सर्वांगसम होते हैं, कंग्रुएंस होते हैं, तो उनकी करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होती हैं, तो तुम कह सकते हो ए बी ए डी के बराबर है। बोलो है कि नहीं, लिख लो। अतः A B equal A D क्यों बराबर है, ये, ये क्यों बराबर है, रीजन लिखो बाई C P C T. C P C T में मैंने आपको पढ़ाया था करस्पॉन्डिंग साइड करस्पॉन्डिंग एंगल, ये सब कमेंट करके बताना। अगर आपको सी पी सी टी नहीं पता तो आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ये आपका फर्स्ट इक्वेशन हो गया। हमने ये और ये त्रिभुज लिया, अब हम फिर से करेंगे ये और ये त्रिभुज लेंगे और फिर से एक बार करेंगे ये और ये त्रिभुज लेंगे, तीन बार में हम चारों त्रिभुज कनेक्ट करेंगे और तीन एक प्रकार से इसको समीकरण एक बना दो, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लो, ठीक है। एक बार हमने ए बी ए डी बराबर कर लिया, अब एक बार अगर इसको इसको लेंगे तो ए बी बी सी बराबर कर लेंगे। हाँ, फिर क्या करेंगे बच्चा, ये और ये त्रिभुज ले लोगे तो बी सी सी डी के बराबर हो गया, सब बराबर हो गए बस। चलो जल्दी करो, इसको लिख लो, इक्वेशन नंबर फर्स्ट याद रखना, उसके बाद आगे चलते हैं। जल्दी करो, बहुत जल्दी करो, आगे बढ़ते हैं, टाइम बहुत ओवर हो रहा है। अब ये मैं पूरा मिटाऊंगा, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो या फिर आप लिख लो, मैं पूरा मिटा के ऊपर से फिर से करूंगा। बहुत जल्दी करो, फास्ट करो, ऊपर नंबर दिया गया है उस पर भी आप संपर्क कर सकते हो, अभी दिखाएंगे नंबर। जल्दी करो भाई, बहुत जल्दी करो, स्क्रीनशॉट ले लो बच्चा, चलो जल्दी करो। हमने इसको कर लिया, अब लिखो तुम नीचे लिखो, आगे लिखो, इसी तरह जल्दी लिखो, आप मैं सब नहीं करवा सकता हूँ। इसी तरह कि इसमें किसमें त्रिभुज ए ओ बी तथा बी ओ बी ओ सी में लिखो, इसी तरह त्रिभुज ए ओ बी व त्रिभुज बी ओ सी में। भैया इस तरह से सारी प्रक्रिया तुम करोगे जैसे मैंने बताया है, बिल्कुल कोई प्रक्रिया छोड़ना नहीं। सारी प्रक्रिया कर लोगे कि नहीं कर लोगे? भाई देखो मैं बता दे रहा हूँ, बहुत ही प्यार से समझ लो। अगर त्रिभुज ए ओ बी और बी ओ सी लोगे, हम त्रिभुज ये और ये ले रहे हैं, इसमें अगर हम देखें तो हमें जो बराबर साइड दी गई है, कौन, ए ओ बराबर ओ सी दिया है, पहले से ही दिया, लिख दो, ठीक है, दिया है। और अगर हम ये और ये त्रिभुज ले रहे हैं तो बच्चा ओ बी दोनों में बराबर है, है ना बराबर, और हमारे कोण भी बराबर है, कौन, ए ओ बी और बी ओ सी, ये दोनों कोण भी बराबर हैं। तो फिर ये भी क्या हो गया, सर्वांगसम सिद्ध हो जाएगा। कर लेना जैसे मैंने अभी फर्स्ट वाला कराया वैसे कर लोगे कि नहीं, बोलो यस या नो, कर लोगे ना, कर लोगे ना भाई रविशंकर, कर लोगे ना? चलो अब देखो क्या करोगे, फिर ऐसे कर लोगे। जब ऐसे तुम करोगे ना तो इसमें हमें क्या मिलेगा, अरे ये दूसरा बन जाएगा ए बी बी सी के बराबर हो जाएगा, ए बी बी सी के बराबर हो जाएगा, जैसे ए बी ए डी के बराबर हुआ। तो आप क्या करोगे, A B equal B C मिल जाएगा। इसको तुम क्या मानोगे, इक्वेशन नंबर सेकेंड मान लेना। उसके बाद फिर आगे बढ़ना, आगे क्या करोगे, ये आपके हो गए दो इक्वेशन हो गए ना। अभी फर्स्ट इक्वेशन मैंने यहाँ पे लिखा था, उसको मत भूलना, ये A B equal A D हमने सिद्ध कर दिया ऑलरेडी, इसको मत भूलना। हाँ, अब हमने क्या किया, पहले ए ओ बी लिया, फिर ए ओ डी लिया, हमने ये दोनों त्रिभुज पहले कर लिए थे, उससे हमने ए बी ए डी बराबर कर लिया था। फिर हमने क्या किया उधर साइड में इसी तरह से, ये प्रक्रिया मैंने पूरा आपको डिटेल में दिखाया था। ए ओ बी लिया और बी ओ सी लिया, यानी ये त्रिभुज ये त्रिभुज लेके हमने बी सी को किसके बराबर कर दिया, ए बी को बी सी के, सॉरी ए बी को बी सी के बराबर कर दिया। अब हम ये त्रिभुज लेंगे, ये और ये, यानी बी ओ सी और सी ओ डी, ठीक है। नीचे लिखो इसी प्रकार, इसी प्रकार त्रिभुज बी ओ सी तथा बी ओ सी तथा सी ओ डी से, क्या लिखोगे, त्रिभुज सी ओ डी से, ठीक है। चलो जल्दी करो, जल्दी जल्दी करो, फटाफट कर लो बच्चा, बहुत ही सिंपल है बाबू, चलो ठीक है, ओके, ये हो गए इसे। अब यहाँ से अगर तुम करोगे तो क्या मिलेगा, अरे ये बी सी सी डी के बराबर मिल जाएगा, लिखो B C equal C D, ये हो गया इक्वेशन नंबर तीन। नीचे लिखो समीकरण एक कामा दो व तीन से सिद्ध हुआ, ठीक है, सिद्ध हुआ। एक बात और बता दें, अगर एग्जाम में करना तो जैसे मैंने पहला प्रक्रिया पूरा कराया था ना, उसी तरह से तुम दूसरा और तीसरा भी पूरा करोगे। मैंने नहीं किया चूंकि मेरे पास टाइम कम है, ठीक है।
सिद्ध हुआ चतुर्भुज, लिखो सिद्ध हुआ चतुर्भुज ए बी सी डी एक सम चतुर्भुज है। क्या है? सम चतुर्भुज है, मतलब रेम्बस है, ठीक है, इसमें कोई लफड़ा नहीं ना किसी को। इस तरह से आपके तीन सवाल हो गए बच्चा। फिर इनके जो भी और भी क्वेश्चन बचे हैं उनको हम करवाएंगे, हर दिन करवाएंगे। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब या फेसबुक पे डेमो के रूप में देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करें और इसी तरह की सारी class को बिल्कुल फ्री में यूट्यूब पे देखें। लेकिन इसके लिए कंडीशन है, इसके लिए कम से कम अपने तीन मित्रों को आपको pvrstudy जरूर सब्सक्राइब करवाना होगा, उनको वीडियो दिखाना होगा जिससे कि वो भी पढ़ सकें, तभी आपको यूट्यूब पर फ्री मिलेगी, नहीं तो फिर नहीं मिलेंगी, फिर फीस भी पेमेंट करने पड़ेंगे, ठीक है। तो अगर चाहते हो फ्री में पढ़ना है सब कुछ तो भैया निवेदन है अपने मित्रों को जोड़ो, उनको इस वीडियो की लिंक शेयर करो, उनको बताओ कि pvrstudy चैनल नंबर तीन पे बिल्कुल फ्री class चल रही है, बिंदास आके पढ़ाई करें। कोई सवाल है आप कमेंट करिए, मैं जवाब बताऊंगा, पाँच बार बताऊंगा, दस बार बताऊंगा, जितना बार पूछोगे उतना बार बताऊंगा। आज के लिए इतना ही। पूरा class देखने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।